नमस्कार दोस्तों, I am S K Yadav from J M R study. आज हम लोग इस वीडियो में क्लास टेंथ के जो हिंदी है उसके मॉडल पेपर के बारे में देखते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इन्हीं जयचंदों के कारण देश पराधीन हुआ है, इस वाक्य में जयचंद कौन सी संज्ञा है? तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। संज्ञा के बारे में बता दें आपको तो संज्ञा किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या जाति के नाम को कहा जाता है, या दुनिया में जितने भी नाम है वो सभी को हम संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के पांच प्रकार है: व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा और समूहवाचक संज्ञा। तो व्यक्तिवाचक जो होता है पर्सनल प्रोनाउन जिसको कह सकते हैं, तो किसी भी व्यक्ति वस्तु के नाम को जो है, खास नाम को हम लोग जो है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट है, यह कविता मैंने लिखी है, इस वाक्य में मैंने कौन सा सर्वनाम है? तो मैंने जो है यह पुरुषवाचक सर्वनाम है, यानी क हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, यह गाय बहुत दूध देती है, इस वाक्य में यह क्या है? तो यह एक निश्चित निश्चयवाचक सर्वनाम है, जिससे निश्चयता का भाव निश्चय का भाव यानी बोध हो रहा है, इसलिए हम इसको निश्चयवाचक सर्वनाम कहेंगे। नेक्स्ट है, मैं आपकी शरण में आया हूँ, इस वाक्य में किस कारक की विभक्ति है? तो आपको बताना है कि मैं में किस कारक की विभक्ति है, तो ये अधिकरण है। नेक्स्ट है, वर्तमान काल के कितने प्रकार हैं? तो वर्तमान काल के जो है वो वर्तमान काल, जैसे हम पहले काल देखें तो काल के जो है आपका तीन प्रकार होते हैं, प्रेजेंट यानी वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल, और प्रत्येक का चार चार प्रकार होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क हो जाएगा, चार प्रकार। नेक्स्ट है, शयन का संधि विच्छेद क्या होगा? तो शयन का जो संधि विच्छेद होता है वो से जोड़ अन हो जाएगा, यानी घ आंसर। नेक्स्ट है आपका, यदि विसर्ग के बाद च और छ हो तो विसर्ग किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो तालाब स में जो है परिवर्तित होता है। नेक्स्ट है, पथ भ्रष्ट में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है इसमें, पथ भ्रष्ट में। नेक्स्ट है, अव्ययी भाव समास में होता है अंतिम पद प्रधान, यानी अव्ययी भाव जो समास होता है उसमें अंतिम पद जो है मुख्य होता है, प्रधान होता है। दुर्लभ में कौन सा उपसर्ग है? तो दुर्लभ में दूर उपसर्ग जो है आपका ग हो जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो लिखावट में कौन सा प्रत्यय है? तो आवट जो है इसमें लिखावट, तो आवट जो है इसका प्रत्यय हो जाएगा, यानी ग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द जो है आपका शुद्ध है? तो शुद्ध है आपका मुहूर्त, ये आपका ख जो है राइट आंसर है, मुहूर्त। निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इसमें भी शुद्ध बताना है, तो वाहिनी जो है ये राइट है, ये जबकि ये तीनों गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसका जो शुद्ध वाक्य है वो है आपका मेला में मिठाइयाँ बिकती है, ये राइट आंसर है। जबकि कोयल का कंठ मधुरतम है, ये सब चर, राम को चरखा काटना चाहिए, मैंने कविता सुनाया, यानी राइट जो आपका आंसर है घ है, मेला में मिठाइयाँ बिकती है। नेक्स्ट है, दिन दूना रात चौगुना मुहावरा का अर्थ क्या होता है? तो खूब उन्नति करना, यानी कोई भी व्यक्ति अगर दिन दूना रात चौगुनी मेहनत होता है तो नहीं कहते कि इसे वो जो है खूब उन्नति कर रहा है, बहुत ज़्यादा विकास कर रहा है, तो दिन दूनी और रात चौगुनी चौगुनी इसको हम लोग कहते हैं। नेक्स्ट है, जाति प्रथा और श्रम विभाजन के साथ साथ किसका रूप लिए हुआ है? तो ये श्रमिक विभाजन का जो है रूप लिए हुआ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ग, श्रमिक विभाजन का रूप लिया हुआ है। <clears throat> नेक्स्ट है, सेन साहब की नई मोटर कार कितने की थी? तो साढ़े सात हजार की थी। सेन साहब ये जो बीस के दांत चैप्टर से लिया गया है, नलिन विलोचन शर्मा इनको लिखा हुआ है। और ये ऊपर वाला जो चैप्टर देखे जाति प्रथा, श्रम विभाजन और जाति प्रथा, ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट है, महल और झोपड़ी वालों की लड़ाई में अक्सर महल वाले ही जीतते हैं, पर उसी हालत में जब दूसरे झोपड़ी वाले उसकी मदद अपने ही खिलाफ करते हैं तो किस पाठ की ये पंक्ति है? तो बीस के दांत है, मैंने अभी चर्चा किया, बीस के दांत चैप्टर से लिया गया है, जिसके राइटर आपका नलिन विलोचन शर्मा जी हैं। नेक्स्ट है, पुरानी स्लोविक स्लोविनिक जो है स्लो स्लावोनिक भाषा में चूहे को क्या कहते हैं? तो माइस कहते हैं। पुराने जो स्लावोनिक जो भाषा है उसमें हम चूहे को माइस कहते हैं। नेक्स्ट है, पुराने का मुंह सब समय वांछनीय ही नहीं होता, किस लेखक की पंक्ति है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है ये आपका राइट आंसर। नाखून क्यों बढ़ते हैं चैप्टर में यह है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। विजयनगर के राजाओं की लिपि को क्या नाम दिया गया है? तो नंद नंदी नागरी लिपि कहा गया है विजयनगर के राजाओं की जो लिपि थी। बहादुर लेखक को क्या कहकर संबोधित करता है? तो साहब जी, है ना, ये साहब जी कह करके जो है ये संबोधित करता है बहादुर जो है लेखक को साहब जी करके, साहब जी करके संबोधित करता है। और बहादुर जो है ये कहानी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जिसके लेखक जो है रमाकांत जी हैं। नेक्स्ट है अमरकांत, है ना, इसका जो है लेखक जो है बहादुर का वो आपका अमरकांत जी है। नेक्स्ट है रामविलास शर्मा को किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया दिया गया? तो निराला की साहित्य सद, साहित्य साधना के लिए दिया गया है। बहादुर अपने घर से क्यों भागा था? तो माँ की मार के कारण, जो कि आप इस कहानी में देखिएगा तो इसमें दिया हुआ है इन्हीं के बारे में। बहादुर जो है एक नेपाल तराई क्षेत्र के रहने वाला है और एक बार वो भैंस को उस भैंस को बहुत ज़्यादा पीटता है जिस, जिससे उसकी माँ जो है बहुत ज़्यादा प्रेम करती रहती है, जिसके कारण उसकी माँ उसे बहुत मार मारती है और उसे अंततः जो है घर छोड़ करके भागना पड़ता है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, पंडित बिरजू महाराज ने अपने पिता के साथ आखिरी प्रोग्राम कहाँ किया है? तो मैनपुरी में किया है पंडित बिरजू महाराज। जीत जीत में निखरत हूँ, ये है आपका मैनपुरी, ये पंडित बिरजू महाराज के साक्षात्कार के बारे में इस चैप्टर में दिया गया है। नेक्स्ट है आपका आनंद ब्रेता, रेने शॉ और पाल एनुआर ने अवनियों में रहकर संयुक्त रूप से लगभग कितने कविताओं की रचना की थी? तो वो तीस कविताओं की रचना किए थे। नेक्स्ट है मछली कहानी के लेखक कौन है? तो मछली कहानी के जो लेखक है वो विनोद कुमार शुक्ल है। मछली कहानी के बारे में अगर आपको बताए तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी है, जो कि लैंगिक असमानता, साथ ही बच्चों की जो जागृति होती है एक जीव के प्रति, उनके बारे में भी दिखाया गया है इसमें, इस मछली कहानी में। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है कहानी है। इसमें जो है संतू और उनके एक बड़े भाई है जो मछली बाज़ार से लाता है और मछली लाने के कगार में ही उनमें एक अलग सी उमंग होती है मछली के प्रति कि मैं इस मछली को, एक मछली को इसमें से रख भी लेंगे। साथ ही उनके घर में दीदी भी है तो दीदी जो है वो उन लोगों से बहुत ज़्यादा प्रेम भी करती है, बहुत चाहती भी है, जिसके कारण जब उनके वस्त्र अगर भीगे हुए रहते हैं तो उनके वस्त्र को बहुत ही प्यार से उनकी दीदी जो है वो निकाल करके और नए कपड़े जो है उनको पहनाती भी है। यही सब इस कहानी में दिया गया है। साथ ही इस कहानी का जो अगर एक मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्टिव टाइप का जो क्वेश्चन है वो है कि दीदी और मछली में क्या समानता है। तो इसका कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट आप समझ सकते हैं और इसको आप याद भी कर सकते हो। तो दीदी और मछली में जो मुख्य समानताएं हैं, जैसे है कि दीदी यानी मछली जो है वो पानी में रहती है यानी जल में रहती है और दीदी घर में रहती है। मछली पानी से निकलने पर मार खाती है और दीदी घर में मार खाती है। तो इसी तरह का बहुत सारा उसमें पॉइंट दिया गया है, लेकिन ये सब आपका मुख्य पॉइंट है, इससे आप अच्छी तरह से ही कंठस्थ कर ले और ये क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट हमारा है मछली लेकर कौन भाग गया? तो संतू जो है मछली मछली लेकर के भाग गया। जब उसी उसका जो नौकर उसको काटने के लिए जो रखे रहता भग्गू, जो उसका नौकर है, विनोद कुमार शुक्ल जी का, यानी जो लेखक का जो नौकर है वो है भग्गू रहता है, वही मछली काटने का काम उसी उसी के ज़िम्मेदारी रहती है। तो जब जो ही वह काटने, एक को काट देता है और दूसरी को जो ही काटने के लिए वो तैयार होता है कि उससे पहले ही संतू जो है अंगोछा में लेकर के और भाग जाता है। तो संतू जो है लेकर के मछली को भागता है। नेक्स्ट है, बिस्मिल्लाह खां के पिता का नाम क्या है? पैगंबर बख्श इनके पिताजी के नाम थे। इनके पिताजी का नाम जो है पैगंबर बख्श है और बिस्मिल्लाह खां का जो जन्म है वो बिहार के डुमराव में हुआ है और इनकी पूरी जो शिक्षा है शहनाई के जो है वो काशी उत्तर प्रदेश में हुआ है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। डुमराव की महत्ता के बारे में पूछ दिया जाता है कि डुमराव का महत्ता क्या है। तो डुमराव की महत्ता के बारे में अगर आप बताएँ तो इसमें यहाँ पर बिस्मिल्लाह खां जी के जो भारत रत्न से सम्मानित हैं, इनको जो है भारत रत्न भी दिया गया है बिस्मिल्लाह खां जी को। तो इनका जन्म स्थान है। साथ ही जो शहनाई में जो एक नरकट जो होती है वो लगाया जाता है, उसका भी जो है आपका डुमराव में ही नदी के किनारे मिलता है। तो ये डुमराव की महत्वता इसके कारण भी है। मेरा धर्म कैद खानों का धर्म नहीं है, किस पाठ की पंक्ति है? शिक्षा और संस्कृति महात्मा गांधी जी ने इसमें बहुत ही चर्च, चर्चा की है इसमें। नेक्स्ट है आपका, किसके बिना प्राणी को मुक्ति नहीं मिलती? तो जो है गुरु ज्ञान के बिना जो है प्राणी को मुक्ति नहीं मिलती है, तो ये गुरु ज्ञान होगा, गुरु ज्ञान के बिना। रसखान को पुष्टि मार्ग की दीक्षा किसने दी? तो गोस्वामी विठल विठलन दास जो है इनको जो है पुष्टि मार्ग की शिक्षा दी थी। नेक्स्ट है, कवि प्रेम मार्ग को अति शुद्ध क्यों कहता है? क्योंकि इसमें तनिक भी चतुराई काम नहीं करती, यहाँ सच्चाई भी अपनी घमंड त्याग कर चलती है और यहाँ कपटी लोग चलने से झिझकते हैं। तो इनमें से सभी जो है राइट आंसर है। स्वदेशी शीर्षक पाठ में दोहों का संकलन किस पुस्तक से लिया गया है? प्रेम घन सर्वस्व से लिया गया है। नेक्स्ट है, पंत को किस कृति के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? तो सुमित्रानंद पंत जो है चिदम्बरा जो के लिए इनको मिला है। और सुमित्रानंद पंत जो है वो भारत माता ग्रामवासी चैप्टर के जो आपका लेखक कवि है, इसको याद रखिए। नेक्स्ट है, दिनकर किस काल के प्रमुख कवि है? तो दिनकर जो है छायावाद के प्रमुख काल के कवि है। इनका जन्म सिमरिया बिहार में हुआ है। इनका जन्म स्थान जो जन्म स्थल है और साथ ही ये राष्ट्र कवि के नाम से सम्मानित है रामधारी सिंह दिनकर। इनका जो इसमें है जनतंत्र का जन्म, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, क्लास टेंथ में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये छायावाद के कवि थे। नेक्स्ट है, हिरोशिमा पाठ में नगर के चौक पर निकले पर वाला, निकलने वाला जो सूरज क्या है? तो सूरज जो निकलने वाला हिरोशिमा पर है वो परमाणु बम है। ये सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन के द्वारा लिखा गया है। आपका हिरोशिमा के बारे में दिया गया है कि परमाणु बम जो गिराया जाता है हिरोशिमा और नागासाकी पर। तो ये रात के जो निकलने वाला सूरज है वो है आपका परमाणु बम। नेक्स्ट है, एक वृक्ष की हत्या वीरेन डंगवाल के द्वारा लिखा गया है और इसके बारे में है कि एक वृक्ष की हत्या जो है के बारे में कभी मनुष्य को क्या हो जाने से बचाना चाहते हैं, तो जंगल हो जाने से बचाना चाहते हैं। नेक्स्ट है, हमारी नींद कविता में नींद किसका प्रतीक है? तो नींद जो है वो आलस का प्रतीक है, तो ख हो जाएगा। नेक्स्ट है, खालिस बेचैनी किसकी है? तो खालिस बेचैनी खरगोश की तरह होता है बच्चों का एक खालिस बेचैनी, तो खालिस बेचैनी किसको कहा गया? तो वो है खरगोश को कहा गया है। और ये आपका जो है अनामिका अनामिका जी का है, इसमें अक्षर ज्ञान के बारे में दिया गया है चैप्टर में। नेक्स्ट है आपका, गंध जहाँ होगी होगी ही भरी घास की, किस कवि की पंक्ति है? तो जीवनानंद दास का है, जीवनानंद दास का इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ख, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, मेरे बिना तुम प्रभु, रेनर मारिया रिल्के जो है यह है धर्मवीर भारती के द्वारा जो है भाषांतरित की गई है। दही वाली मंगम्मा कहानी किस भाषा से अनुमोदित है? तो कन्नड़ भाषा से अनुमोदित है, इसका राइट आंसर ख हो जाएगा। नेक्स्ट है, विपत्ति अकेले ना आकर के सभी साथियों के साथ आती है, और यह चैप्टर है धरते विश्वास से लिया गया है। माँ कहानी किस भाषा से अनुमोदित है? तो गुजराती जो है भाषा से अनुमोदित है। उस घर में अब सास और बहू में स्वतंत्रता की होड़ लगी है, यह पंक्ति कहाँ से लिया गया? तो दही वाली मंगम्मा, जिसके बारे में आपको अगर हम कहानी शॉर्ट में बताएं तो ये दही वाली मंगम्मा जो है कहानी एक जो है आपका बंगलोर के शहर में रहने वाली एक बंगलोर के शहर से सटे एक गांव की कहानी है, जो मुख्य रूप से जो है कन्नड़ भाषा में है, यह दिया गया है। इसमें बताया गया है कि किस तरह से एक सास और पुतोह में जो है झगड़ा होता है, दोनों में एक छोटा सा बात बच्चे को पीटने जो है किसी बात पर जो है जो मंगम्मा की जो पुतोह है नंजमा, वो किसी बात पर अपने बेटे को जो है पीट देती है, जिसके कारण जब उनकी सास देखती है तो उस पर भड़क जाती है और यही जो है विवाद धीरे धीरे बहुत बड़ा ले लेता है और दोनों जो है अलग रहने लगती है। लेकिन बहुत सारे कोशिश के बाद वो जो है फिर सभी जो है एक हो जाते हैं और अपना हंसी पूर्वक जो है जीवन को बिताने लगते हैं। तो वही है। नेक्स्ट आपका है, उस घर में अब सास बहू, दही वाली मंगम्मा से बल्ली अम्माल किस गांव से आई थी? गुंडल गुंडलू पेट से था, ये आई हुई थी बल्ली अम्माल। नेक्स्ट है, सीता के बड़े पुत्र का क्या नाम है? तो कैलाश है सीता के बड़े पुत्र का नाम। नेक्स्ट है, मंगू की माँ अस्पताल को किसकी उपमा देती है? कारागार का। यानी मंगू की माँ जो है, मंगू जो पागल रहती है उसका अस्पताल में इसलिए नहीं भर्ती करवाना चाहती है क्योंकि वो मंगू की माँ जो है वो अस्पताल को कारागार की श्रेणी में रखती है और कहती है कि वहाँ पर कैदी की तरह व्यवहार किया जाता है मरीजों से। नेक्स्ट है, एस रंगराजन किस लेखक का पूरा नाम है? तो सुजाता का जो है पूरा नाम है एस रंगराजन। तो इस तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोगों ने चर्चा किया, जो हमारे बोर्ड के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो please J M R study YouTube channel को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब और शेयर जरूर।